प्रीवियस चैप्टर देखना था तो मेरा प्ले लिस्ट है कि देख सकते हो। इस चैप्टर की शुरुआत रोहा फिर से बताने लगता है कि यह बॉर्डर टाउन में है और ये ग्रे कैसल के वेस्ट में है और ये चार किंगडम में से एक किंगडम में आता है। अगाथा चिल्ला के कहती है, तुम किस तरह का बेहुदा बात कह रहे हो? चार किंगडम, ये तो पहले कोई वाइल्ड लैंड था, हमारे आंखों में इसकी कोई भी कीमत नहीं था, और तुम क्या किंग और क्या नोबल के बारे में कह रहे हो? और ये सारे पुरानी बातें हैं जब डिवाइन बैटल स्टार्ट नहीं हुआ था, और तुम सारे मोर्टल्स की कैसे हिम्मत हो गई और तुम्हारी हिम्मत कैसे आ गई कि तुम विचेस को हंट कर रहे हो? वो अपना पावर यूज करने की कोशिश करती है पर कुछ भी नहीं होता, और चादर उठा के देखती है तो उसके पैरों में गॉड स्टोन लगा हुआ है। क्या तुम लोग पागल हो चुके हो? एक आम सा इंसान के लिए तुमने एक हाई रैंक विच को इस तरह से बंदी करके रख लिया, और तुम लोग किस तरह से गॉड स्टोन यूज कर सकते हो? रोहा कहते हैं इसीलिए तो मुझे काफ़ी चिंता हो रही थी। वांडी कहती है चिंता मत कीजिए, मैं मैं जाके उससे बात करती हूँ। वांडी कहती है मेरा नाम वांडी है और उन्होंने जो भी कहा मुझे पता है, आप उनके ऊपर यकीन नहीं कर रहे होगे कि वो सच है या झूठ है, और शायद आपको ये भी नहीं पता होगा कि होली सिटी 400 या 500 साल पहले शायद होगा, पर अभी अभी तो वो नहीं है। टैकुला भी एग्जिट नहीं करता है। आप जिस फेडरेशन के बारे में कह रहे थे हम उसके बारे में कभी सुने भी नहीं है, और हम सारे ऊँचे से ऐसे ही छुप छुप के रह रहे थे, पर जब हम रोहन से मिले तब उसने हमें एक सेफ प्लेस दिया और उसके हमने काफ़ी इंकरेज भी किया कि हम हमारा जो पावर है वो हमें अच्छी तरह से यूज़ करे और भी जो भी दुनिया है उसको और भी ट्रांसफ़र करने में मदद करे और अपने एबिलिटी को सही से यूज़ करे। और यहाँ पर हम फ्रीली रह सकते हैं एक नॉर्मल इंसान जैसा, हमें चिंता करने की ज़रूरत नहीं चर्च के बारे में कि दूसरे लोगों हमें पकड़ लेंगे, उसके बारे में हमें चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। और तुम्हें शायद पता नहीं होगा कि हर तरफ गॉड स्टोन सबके पास है और सारे विचेस एक नॉर्मल इंसान जैसा ही है और उनके पास वो ताकत ही नहीं है। ये कहने लगती है और सोचती है कि फेडरेशन के बारे में कि उसका फेडरेशन किस तरह से बना था, जैसे काफ़ी सारे विचेस किंगडम और हाई रैंकिंग के विचेस, उस, उसके साथ साथ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी विचेस भी। गॉड ऑफ वार जीतने के लिए फेडरेशन बनाया था और जितने भी होली सिटी है उनको इकट्ठा किए थे और उन्होंने सारे ट्रेनिंग भी कर रहे थे जितने भी विचेस है और उनको और भी डेवलप करते और मेंटेन कर रहे थे पब्लिक सेफ्टी और उनका जो ऑर्डर था उसे भी मेंटेन कर रहे थे। इस तरह का पावरफुल ऑर्गेनाइजेशन इस तरह से बिखर गया जैसे वो है ही नहीं। और रही बात उस सारे रेफ्यूजी के, आखिर वो कहाँ पर गए कि वो रिस्टैब्लिश नहीं कर रहे हैं ऑर्डर को, आखिर वो सब गए कहाँ पर? आंटी कहती है इसे पी लो तुम्हें अच्छा लगेगा। और ये सोचती मैं समझ नहीं पा रही हूँ आखिर ये सारे विचेस मुझसे इतना क्यों सावधान क्यों है। अगर मेरे पैरों से वो स्टोन में निकालना चाहता हूँ तो मैं इन लोगों का भरोसा जीतना पड़ेगा मुझे। और उसमें उनका आंखों से देखकर मुझे लगता है ये तो कुछ तो ये सब में ज़रूर कुछ ना कुछ सच बात है। वो कहती मैंने पहले भी कहा था मेरा नाम आगाथा है और मैं मेंबर हूँ टाकुला सीक्रेट सोसाइटी का। फिफ्थ ईयर डिवाइन बैटल में टाकुला और होली सिटी हम में वार हार गए थे और काफ़ी सारे लोग मर गए थे उसी समय, और मैं निकल गई थी मिस्टिक फॉरेस्ट में और वहाँ पे जाके रह गई थी। रोहा कहते रुको, तुम भी डेविल के साथ फाइटिंग कर रही थी?
आगाथा कहती है, हमारा अलावा कौन उन सारे डेविल के साथ लड़ेगा? क्या तुम्हारे जैसे कमज़ोर इंसान लड़ेंगे उनके साथ? तो कोई कहता है कि तुम सारे विचेस को क्या चर्च बड़ा कर रहा था? आगाथा कहती मैंने कभी चर्च के बारे में कुछ भी नहीं सुना था। रही बात हमारे होली सिटी में, हमारे होली सिटी में दस हज़ार से भी ज़्यादा लोग रहते थे और सारे होली सिटी को हमें विचेस ने भी बनाया था। और रही उन होली सिटी के अंदर जो भी लोग रहते थे, ज़्यादातर वो ऑर्डिनरी लोग ही थे। और उन सब का काम था बच्चा पैदा करना और उनको बड़ा करना। जब उनके पास मैजिक पावर आ जाता वो आके हो सकते थे, तब वो सारे विचेस वो स्पेशल ट्रेनिंग के लिए जाते जाते थे और उनका स्पेशल एजुकेशन भी होता था। और जो सबसे अच्छा फाइट कर रहा था तो उनके लिए अलग सा एक यूनियन था, वो उसके बाद वो बैटल के लिए तैयार हो जाते थे डेविल के साथ लड़ने के लिए। स्कूल कहती, क्या तुम समझ सकती हो आखिर इसके ऊपर क्या लिखा हुआ है? दादा कहती, ये तो एक डायरी है एक विच का। वो आंटी कहते तो तुम इस तरह के लिखावट यूज़ कर रहे थे? आगाथा कहती कि फेडरेशन के द्वारा क्रिएट किया गया था ये लिखावट और ये आम लोगों के लिए नहीं था। और इसका हिसाब से जो भी आम आदमी है तो वो भी पार्टिसिपेट कर सकते थे इंपॉर्टेंट अफेयर में और अपर लेवल के जो भी काम है उसमें। पर मेरे हिसाब से ये बिल्कुल भी अच्छा आइडिया नहीं था, क्योंकि इससे काफ़ी सारे मैजिक पावर यूज होती है इसे पढ़ने के लिए। और तुम ये पढ़ने के लिए मुश्किल भी नहीं होगा, क्योंकि तुम सारे विचेस हो तो मैं तुम्हें बता दूँगा आखिर इसे कैसे पढ़ते हैं। रोहा कहता है लैंग्वेज तो एक कम्युनिकेटर टूल है, जितने लोगों को पता होगा वो इतना ही अच्छा होगा। तुम लोगों ने तुम्हारा जो यूनियन है काफ़ी स्टूपिड चीज़ किया, आखिर उन लोगों ने इस तरह का काम क्यों किया? उन्होंने सारे रिसोर्स को अपने पास ही क्यों रख लिया? एक फैक्ट की बात यह है कि वो ट्रेनिंग के बाद और अपने एजुकेशन को लेने के बाद वो ऑर्डिनरी लोग भी काफ़ी सारे काम कर सकते हैं, उन्हें भी काफ़ी सारे जॉब मिल सकते थे। वो इस तरह से तुमने जो अपने मैजिक को वेस्ट ही कर दिया। ये सोच रही मैं कभी भी सोचा नहीं था कि मैं जो आम आदमी ऑर्डिनरी लोग हैं उनके पास जो भी मैजिक नहीं है मैं उनको एसेट करूँगा। फिर भी मैं मैं इस बंदे को बिल्कुल भी पसंद नहीं करता, ये जिस तरह से बिहेव करता है। आखिर मेरे जो फैमिली का जो गार्ड है वो भी इस तरह से बात नहीं कर सकते मेरे साथ। आखिर ये प्रिंस इस तरह से कैसे बात कर रहा है मेरे साथ? स्कूल कहती है मिस आगाथा कभी आप अकिलिस नाम सुने हैं? आगाथा कहती तुम्हें कैसे ये नाम पता है? तुमने तो कहा था चार सौ पचास साल जो भी रिकॉर्ड था वो सारे के सारे खो गए हैं। स्कूल कहती ये है कि एंशिएंट बुक है और हमें मिला था ईस्ट बॉर्डर के फॉरेस्ट में। आखिरी पेज में इसका नाम लिखा है, वो भी ऑर्डिनरी लैंग्वेज में। अगाथा अकिलिस के बारे में कहती है कि वो क्वीन है एक मेंटर के और वो फॉलिंग स्टार है और वो एक सिटी के जो है हमारा यूनियन चीफ भी है और वो एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है और उससे भी परे है। और हमारे फेडरेशन में जितने भी सेंट थे उन सब में से ये भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग थी, स्ट्रॉन्गेस्ट थी। जैसे कि सारे रिकॉर्ड ऐसे ही लापता हो चुका और खो चुका है, तो ये बात आम बात है कि तुम्हें इस सब के बारे में कुछ भी नहीं पता होगा। पर ये सब उसका एबिलिटी का अंत नहीं था, वो अपने आप को और भी समझ रही थी, वो अपने फीलिंग और, और भी प्रैक्टिस कर रही थी और इसके लिए तुम्हें और भी सारे लॉक की ज़रूरत पड़ेगी और इस तरह से तुम अपने एबिलिटी को और भी ताकतवर बना सकती हो। और उन्हें हम कहते हैं हाई आवेकन। ये फैक्ट कि उनका कोई भी लिमिट नहीं था और उनका जो आवेकन रेट था वो काफ़ी ही ज़्यादा था। पर जो भी चेंजेस है उनका परफॉर्मेंस और उनका मैजिक पावर के ऊपर निर्भर होता है।
रोहा कहते ओ लगता है ये एबिलिटी है इवोल्यूशन का, तो हमारे विच यूनियन में चार विचेस इवॉल्व हो चुके हैं। ये कहते क्या चार, आखिर तुम्हारे विच यूनियन में कितने सारे विचेस हैं? आंटी कहते दस से ज़्यादा होंगे। तो आगाथा कहती क्या बकवास कर रहे हो, बकवास करना बंद करो। तुम कहना चाहती हो दस में से तुम चार विचेस को ऐसे हाई अवेकन कर लिए और तुम्हारे पास आइडिया है तुम आखिर तुम क्या कह रहे हो, आखिर विच एवोल्यूशन आखिर क्या होता है, उनका मतलब क्या होता है उनके लिए। ये काफ़ी अलग होता है अपना गुण और अपना स्किल को एकत्रित करना और वो अडल्टहुड डे में, और ये सबसे लकीएस्ट डे होता है। तुम इसे आसानी से प्रमोट नहीं कर सकते हो। इस सब के लिए तुम्हें पहले से प्रिपरेशन होना चाहिए, उसका साथ साथ तुम इंस्पायरेशन मिलना भी चाहिए। तो रोहा कहते हैं आना आगाथा सोच रही है तो काफ़ी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है और ये काफ़ी सुंदर भी दिखती है जितने भी ऊँचे से यहाँ पर है, पर ये काफ़ी यंग है और वो अपने अडल्टहुड में ये करना तो मुश्किल है। ये सब उसके पास इतना एक्सपीरियंस भी नहीं होगा और ये ट्रेनिंग भी नहीं मिला होगा इसे। आना अपना पावर यूज़ करती है और ये कहती है ये तो इसका एबिलिटी है फ्लेम को कंट्रोल करना और ये कॉमन टाइप है और इसका कैपेसिटी ये तो एक विच मैक्सिमम अपना टेम्परेचर को ही कंट्रोल कर सकती है और ये फ्लेम को निकाल सकती है, तो ये कॉम्बैट टाइप विच है। रोहा कहती स्किल से ये एकत्रित कर सकते हैं और ये तो मास्टर कर रहे थे और जो अपने अडल्टहुड डे में, और तुम तो अब देखोगे उसका जो मेन इंपॉर्टेंट स्किल क्या है, वही अपना ग्रीन फ्लेम दिखाती है। आगाथा सोचे नहीं नहीं ये इस तरह का स्किल नहीं है, अगर ये फ्लेम और भी हीट और और भी बड़ा होगा और भी ब्राइटर होगा तो वो कहते रुको अब ये क्या है। और आना कुछ क्यूब जैसा बनाती है और यहीं पे ये चैप्टर ख़त्म।